उतर परदेश के जनपत हापुड के गड़ मुक्देशर शेत्र में लगने वाले मेले में इस बार कई सालों बाद पशु मेले का आयोजन किया गया जो लंबे समय के बाद लोगों के लिए आकर्शन का केंद्र बना हुआ है वज़ा है धन्नो वो धन्नो जो फिल्म शोले के बाद से लोगों के जुबान पर थी लेकिन हम बात हिमा मालेनी की धन्नो की नहीं बलकि पशु मेले में आय इस घोड़ी की कर रहे हैं जिसके कीमत सुनकर आपके होश उट जाएंगे जो लोगों को मेले में शोले फिल्म की याद दिलाने का काम भी कर रही है। दरसल शोले फिल्म में हेमा मालिनी की धन्नो नाम की घोडी थी। उसी फिल्म की तरज पर एक पशुब्यापारी ने भी अपनी धन्नो नाम की घोडी की केमत धाई लाक रुपे मांगी है। बता दें कि 2021 में कोरोना के दौरान ये मेला लगना बंद हुआ था। जबकि पिछली बार गड़ मुक्तेश्वर में कार्तिक गंगा अस्तान के मेले का आयोजन हुआ लेकिन पशुब्यापारी अपनी घोडी की बच्ची को बेचने के लिए मेले में पहुँचे। पशुब्यापारी सरदार सिंग ने बताया कि शोले फिल्मों में हेमा मालिनी के पास धन्नो नाम की घोडी थी। उसे से इंडिया कre संबसे बड़ा मेला इस से बड़ा तो पसु मेला नहीं ना इनसान मेला इंसान भी अन्दर गूर्टा तादात नहीं हैा और यह फूब बगर इसाब कि आती है कि घव इसकी परिवार इस परेवारै बाप इसकाbs कर का अपने जरे माझा है इसकी से फक्र बच्ची आपके सामने कड़ी हुई है मेला बढ़िया लग रहा है हां मैं तो बच्पन से ही इसी मेले में आ जब छोटे थे जब गोड़े की कीमत नहीं यहां तीन तीन चार चार लाग रुपे कब गोड़ा विक्रा अच्छा आपने अपने उमर आएगी दो साल बाद तो पांस लाग रुपे कीमत बता दे कि मेले के लिए गंगा के आसपास के शेत्र को समतल किया गया है जिसमें शिधालू लोग अपने ट्रेक्टर ट्रॉली और बैल गाड़ी से मिला देखने के लिए आते हैं उनके डेरे लगाए जोएंगे ये मेला कारतिक मास की पूर्ण मासी तक चलता है पंजाब के स्ट्रो टीवी के लिए हापोर से सुनिल गिरी की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्य येवी करें लाओ येवीयो फीजियो परदेशन के लिए खित्युक झाले मते हैं आप भाए विए करें प्रूर क्वेशन के लिए जरूर को से येवीधियो कारें लिएषय।